Lord Northbrook का इतिहास। लॉर्ड मेयो के बाद सर जॉन स्ट्रेची को भारत का कार्यवाहक वायसराय बनाया गया, जिनका कार्यकाल 9 फरवरी 1872 ई से 23 फरवरी 1872 ई तक था। सर जॉन स्ट्रेची के बाद द लॉर्ड नेपियर को कार्यवाहक वायसराय बनाया गया, जिनका कार्यकाल 24 फरवरी 1872 से 3 मई 1872 ई तक था। Lord Northbrook का कार्यकाल 3 मई 1872 से 12 अप्रैल 1876 ई तक था। Lord Northbrook ने कहा था, मेरा प्रमुख उद्देश्य करों में कमी करना और कृषि के लिए योग्य भूमि का निर्माण करना है। Lord Northbrook के कार्यकाल 1872 ई में पंजाब में कूका आंदोलन हुआ था, जिसके नेता राम सिंह थे। बाद में उन्हें रंगून भेज दिया गया था। कूका आंदोलन क्या था? कूका दरअसल सिख धर्म में एक नामधारी संप्रदाय है, उसी संप्रदाय के लोगों को कूका कहा जाता है। इसकी शुरुआत 1840 ई में भगत जवाहरमल या सेन साहब के द्वारा की गई थी। भगत जवाहरमल के अनुयायी राम सिंह के द्वारा 1872 ई में एक आंदोलन किया गया। बाद में इसी आंदोलन को कूका आंदोलन या कूका विद्रोह के नाम से भारतीय इतिहास में वर्णित किया गया। 1875 ई में Lord Northbrook ने बड़ौदा, आधुनिक नाम वडोदरा, के राजा मल्हार राव गायकवाड़ को भ्रष्टाचार के आरोप में पद से हटाकर मद्रास, आधुनिक नाम चेन्नई, भेज दिया था। Lord Northbrook के कार्यकाल 1875 ई में ही वेल्स के राजकुमार एडवर्ड तृतीय भारत आए थे। वेल्स ब्रिटेन का एक प्रांत है जिसकी राजधानी कार्डिफ में है। Lord Northbrook के ही कार्यकाल में स्वेज नहर खुल जाने से भारत और ब्रिटेन के मध्य व्यापार में वृद्धि हुई।